नमस्कार, chanakya IAS academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है cannabis और इस टॉपिक पर चर्चा करने का आधार है United Nations Commission on Narcotic Drug यानी कि सीएनडी द्वारा cannabis को खतरनाक सूची से हटाना। यहां जो हम cannabis इस शब्द का प्रयोग कर रहे हैं तो सामान्य भाषा में cannabis का अर्थ है गांजा या bhang. तो मामला यह है कि जनवरी 2019 में विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा संयुक्त राष्ट्र के cannabis संधि की अनुसूची से संबंधित छह सुझाव दिए गए और इस वर्ष के दिसंबर माह के प्रथम सप्ताह में आयोजित सीएनडी की बैठक में इन छह में से पांच प्रस्ताव या सुझाव को खारिज कर दिया गया। एक प्रस्ताव जिसे स्वीकार किया गया है वह है cannabis और cannabis रेजिन को मादक पदार्थ पर समझौता 1961 की अनुसूची चार से निकालना। मादक पदार्थ पर समझौता 1961 की अनुसूची चार के अंतर्गत अत्यंत हानिकारक मादक पदार्थों को रखा जाता है, परंतु अब ये दोनों पदार्थ मतलब cannabis और cannabis रेजिन को मादक पदार्थ पर समझौता 1961 की अनुसूची एक के अंतर्गत रखा गया है। अनुसूची एक के अंतर्गत कम मादक पदार्थों को रखा जाता है। Cannabis को खतरनाक सूची से हटाने संबंधी प्रस्ताव पर जो मतदान किया गया है उसमें उसके पक्ष में 27 मत पड़े, जिसमें कि भारत भी एक है, जबकि विपक्ष में 25 देशों के द्वारा मतदान किया गया, जिसमें चीन, पाकिस्तान और रूस हैं, जबकि यूक्रेन मतदान से अनुपस्थित रहा। अब हम एक नजर डालते हैं cannabis नियंत्रण से संबंधित कानून पर। अगर हम अंतर्राष्ट्रीय कानून की बात करें तो हमें यह पता है कि 1946 ईस्वी में United Nation Commission on Narcotic Drugs यानी कि सीएनडी की स्थापना की गई। इसका मुख्यालय वियना में है और सीएनडी का जो प्रमुख कार्य है वह है वैश्विक मादक पदार्थ नियंत्रण समझौते के अनुसूचियों में मादक पदार्थों को रखकर इनके वैश्विक उपयोग या वैश्विक बिक्री को नियंत्रित करना। और इसी के अंतर्गत सीएनडी के द्वारा 1961 ईस्वी में मादक पदार्थ पर समझौता संपन्न किया गया। इसी मादक पदार्थ पर समझौता 1961 की अनुसूची चार में cannabis को रखा गया है, परंतु इसके बाद भी कई देशों के द्वारा cannabis के रिक्रिएशन, रिक्रिएशन का यहां पर अर्थ है कि हल्के फुल्के नशे के लिए और cannabis के मेडिकेशन मतलब चिकित्सा से संबंधित, तो cannabis के रिक्रिएशन और मेडिकेशन के प्रयोग की अनुमति दी गई है। और वर्तमान में 50 देशों के द्वारा cannabis से संबंधित चिकित्सा कार्यक्रम को अनुमति दी गई है और कनाडा, उरुग्वे सहित 15 अमेरिकी राज्यों द्वारा cannabis के रिक्रिएशनल यूज को भी अनुमति दी गई है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत में cannabis को नियंत्रित narcotic and psychotropic substances act 1985 के द्वारा किया जाता है, जिसके तहत cannabis के किसी भी प्रकार पर प्रतिबंध है। सिर्फ मेडिकल और साइंटिफिक या औद्योगिक मकसद से इसके उगाने की इजाजत दी जाती है। कानूनी रूप से cannabis के तीन रूप हैं, चरस जिसे हसीस भी कहते हैं, तेल और गांजा। हालांकि भांग पर कोई प्रतिबंध नहीं है, परंतु इसके उगाने पर रेगुलेशन है और गांजा बनाने पर 10 साल तक की जेल की सजा के प्रावधान है। अब हम यह देखते हैं कि आखिर यह cannabis क्या है। तो जैसा कि हम जान चुके हैं कि cannabis को हिंदी में भांग का पौधा कहते हैं, जिसमें दो नस्ल अत्यंत प्रचलित है, एक Cannabis sativa और दूसरा Cannabis इंडिका। और इस पौधे से तीन ड्रग तैयार होते हैं, गांजा, भांग और चरस। अगर हम गांजे की बात करें तो गांजा cannabis के फूलों से तैयार किया जाता है। आमतौर पर इन्हें जलाकर इसके धुएं को अंदर लिया जाता है, स्मोक किया जाता है, लेकिन इसे खाने और घोलकर पीने के तरीके भी होते हैं। बात करते हैं भांग की, तो भांग cannabis की पत्तियों और बीजों को पीसकर बनती है, फिर इसे सुविधा के मुताबिक लोग खाते या पीते हैं। अगर हम बात करें चरस की, तो चरस cannabis के पौधे से निकले रेजिन से तैयार होती है। रेजिन यानी पेड़ पौधों से जो चिपचिपा मटेरियल निकलता है वो। चरस को हसीस या हैस भी कहते हैं। ये तीनों साइकोएक्टिव ड्रग है। इसका मतलब है कि इससे नशा चढ़ता है। Cannabis के पौधों में कुछ विशेष प्रकार के रसायन होते हैं, इन्हें कहते हैं cannabinoids. Cannabis के पौधे में लगभग 150 प्रकार के cannabinoids पाए जाते हैं। इनमें दो रसायन विशेष होते हैं, एक THC और दूसरा CBD. THC का पूरा नाम है delta-9-tetrahydrocannabinol. गांजा, भांग और चरस से जो नशा महसूस होता है वह THC के कारण ही होता है। जितना ज्यादा THC उतना ही ज्यादा नशा।
और अगर बात करें CBD की तो इसका पूरा नाम है cannabidiol. यह ठीक THC का उल्टा काम करता है, यानी THC के साइको एक्टिव इफेक्ट्स को यह कम करता है। CBD कई बार एंजाइटी यानी घबराहट की समस्या में भी मददगार साबित होता है। इन दोनों cannabinoids की मात्रा ये डिसाइड करती है कि नशा की मात्रा क्या होगी, खासकर THC की मात्रा। अब हम बात करते हैं cannabis के उपयोग की। तो चिकित्सकीय क्षेत्र में अत्यधिक दर्द, घबराहट और मितली को रोकने में इसका उपयोग किया जाता है। मनोरोगियों के इलाज के लिए कुछ दवाओं का विकास भी किया जा रहा है। वहीं अगर नशीले पदार्थ के अंतर्गत इसके उपयोग की बात करें तो गांजा, चरस, bhang के रूप में इसका सेवन किया जाता है, परंतु अत्यधिक सेवन का दुष्परिणाम भी होता है, जैसे सांस संबंधी समस्याएं उम्र के साथ बढ़ती चली जाती हैं। अगर गर्भवती महिलाएं इसका सेवन करती हैं तो फिर गर्भस्थ शिशु का मानसिक स्वास्थ्य इससे प्रभावित होता है। यह मानसिक स्वास्थ्य को भी प्रभावित करता है, जैसे यादाश्त का कमजोर होना और निर्णय लेने की क्षमता का भी कमजोर होना। इसका औद्योगिक उपयोग भी होता है, जिसका नाम है इंडस्ट्रियल hemp. इंडस्ट्रियल hemp का इस्तेमाल कंस्ट्रक्शन और पर्सनल केयर उत्पाद में होता है। अगर ऐतिहासिक रूप से इसके उपयोग की हम बात करें तो भारत में 5000 से 4000 ईसा पूर्व cannabis की खेती के साक्ष्य देखे गए हैं। आयुर्वेद में cannabis का उल्लेख चिकित्सकीय पौधे के रूप में किया गया है और अगर ब्रिटिश काल की हम बात करें तो केवल गांजे के इस्तेमाल पर निगरानी रखी जाती थी, ना कि उस पर प्रतिबंध लगाया गया था। परंतु आजादी के बाद सर्वप्रथम cannabis पर प्रतिबंध लगाने के उद्देश्य से 1985 ईस्वी में narcotic drugs and psychotropic substances act 1985 को लाया गया। अब हम बात करते हैं cannabis पर जो प्रतिबंध लगाया गया है उसको हटाने के पीछे का क्या तर्क है। तो दिल्ली और मुंबई गांजे के इस्तेमाल के मामले में दुनिया के शीर्ष 10 शहरों में है। इसका अर्थ है कि प्रतिबंध के बावजूद देश में गांजा बिक रहा है और इसका नुकसान उन लोगों को है जिनको यह नहीं पता है कि वो किस प्रकार के गांजे का सेवन कर रहे हैं, क्योंकि हमें यह पता है कि जहां पर भी गांजा लीगल है वहां उनके पैकेट पर THC और CBD की मात्रा लिखी रहती है और हमें यह पता है कि नशा का जो सबसे बड़ा कारण है वह है THC की मात्रा। उसके अलावा देखिए कि गांजा शराब और सिगरेट की तुलना में कम घातक होता है। क्यों? एक तो यह कि गांजा के ओवरडोज से मृत्यु नहीं होती है और दूसरा कि गांजा शराब और सिगरेट की तुलना में व्यक्ति को कम एडिक्टिव बनाता है।
वहीं अमेरिका के उन राज्यों में जहां पर कि गांजे को लीगल कर दिया गया, तो लीगल होने के बाद शराब की बिक्री में 15% की गिरावट देखी गई। और यह बात भी कही जा रही है कि अगर सरकार गांजे को लीगल कर देती है तो सरकार को कर का एक अच्छा स्रोत मिल जाएगा, क्योंकि 2018 ईस्वी के सर्वे के अनुसार दिल्ली और मुंबई में जितने गांजे का इस्तेमाल किया जाता है तो उससे सरकार को कई सौ करोड़ रुपए मिल सकते हैं। अब हम बात करते हैं आगे की राह की। सरकार को इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि अनुमति देने के कारण इसका दुष्प्रभाव समाज के बच्चों पर ना पड़े। इसके उपयोग की अनुमति देते समय भी शराब के उपभोग की तरह आयु सीमा और खरीद उपभोग के संदर्भ में कई नियम कानून बनाने पड़ेंगे। चूंकि यह एक लंबी प्रक्रिया होती है, इसलिए यह माना जा सकता है कि भारत में गांजे के सेवन को अनुमति मिलने में अभी लंबा समय लग सकता है। क्योंकि गांजा, अफीम, चरस वैज्ञानिक रूप से मूलतः एक ही पादप परिवार के सदस्य हैं, इसलिए अगर गांजे को अनुमति मिलती है तो फिर इसका दुरुपयोग कर अन्य खतरनाक नशीले पदार्थ बनाए जा सकते हैं। इससे अन्य नशीले पदार्थों के उपयोग की आशंका बढ़ सकती है, इसलिए इसकी अनुमति दिए जाने के समय भी सरकार को कई पहलुओं पर विचार करना पड़ेगा। इस प्रकार हमने इस वीडियो के माध्यम से cannabis के नियंत्रित सेवन से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय कानून सहित अन्य तथ्यों पर भी चर्चा की। अब इससे संबंधित इस प्रश्न पर विचार करते हैं। प्रश्न है, cannabis से निकलने वाला निम्न में से कौन सा रसायन किसी भी तरीके से नुकसानदायक नहीं है? चार ऑप्शन है। Option A THC, option B CBD, option C A और बी दोनों, मतलब THC और CBD, और ऑप्शन डी कोई भी नहीं। तो कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का हमें इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.